दोस्तों मैं सुनीता आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे चैनल हेल्थ टिप्स में दोस्तों आज का ये वीडियो मैं उन महिलाओं के लिए बना रहे हूँ जो गर्वती हैं और जिनको होली खेला बहुत ज़्यादा पसल है क्योंकि होली आने ही वाली है तो आप लोगों को क्या-क्या सावधानिया रखनी है इस होली के दौरान उसके लिए मैं कुछ टिप्स लेके आई हूँ उससे पहले मैं आपको याद दिला दूँ अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेट बटन को क्लिक कीजिए और साथ में बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना आप बिल्कुल भी न वोलें ताकि आप मेरी आने वाले इन्फोमेटिम वीडियोस को सबसे पहले देख सके तो दोस्तों होली में गर्वती महिलाओं को किन-किन तरह की सावधानिया रखनी है ये जानने के लिए आप मेरी इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आप इन टिप्स की मदद से होली को इन्जॉय कर से और आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो जी हाँ दोस्तों ये मेरी पहली डिप्स है उन महिलाओं के लिए जो गर्वती हैं जो महिलाओं गर्वती हैं वो होली खेलने में सबसे ज़्यादा ध्यान इस चीज़ का रखें कि जो भी आप रंगों का प्रयोग कर रहे हैं आप या आपके साथ जो भी होली खेल रहा है वो किस तरह के रंगों का प्रयोग कर रहा है क्योंकि दोस्तों होली में जो रंग यूज़ किये जाते हैं उन में बहुत ज़्यादा कैमिकल होता है और कैमिकल होने के साथ ही जब आप इसे अपने चेहरे पर लगाते हैं किसी और के चेहरे पर लगाते हैं तो इस रंग का जो फ्यूम होता है वो आपकी सांसों के थ्रू अंदर चला जाता है जिसमें कैमिकल मिला होता है और साथ ही वो आपकी सांसों के थ्रू आपके होने वाले बच्चे को इफेक्ट करता है और उसको हानी पहुँचा सकता है तो पहले तो आप कोशिश करें कि आप रंगों की होली से बचें आप रंग अपने पे जादा ना चरणने दें या फिर कोई अगर आप पे रंग लगा रहा है तो आप ठीका ही लगवाएं और जहां पर भी रंग उड़ता हुआ नजर आ रहा है आप वहां पर से तुरंथ हट जाएं क्योंकि इन रंगों में जो केमिकल होता है वो आपके साथ साथ आपके बच्चे को भी बहुत हानी पहुँचा सकता है तो कोशिश करें कि आप इन रंगों से बचें जिनमें की अत्यधिक मात्रा में केमिकल होता है और मेरी ये सला है कि अगर आपको रंग यूज़ करने है तो आप हर्बल कलर्स यूज़ कीजिए या फिर उन नैचरल कलर्स को यूज़ कर सकते हैं जो आप घर में बना सकते हैं तो ये तो थी रंगों की बात तो दोस्तों दूसरी टिप्स मेरी है खान पान को लेकर दोस्तों होली के टाइम पे बहुत ही ओईली फूड हो जाता है खाने के लिए जैसे चिप्स हो गए गुचिया हो गई पूरी पकोडी हो गई इस टाइप के ओईली फूड उस टाइम पे खाने के लिए बहुत मिलते हैं तो आप सावधानी रखें कि इस टाइप के फूड आप कम इंटेक करें क्योंकि इसमें ओईल बहुत जादा होता है इससे आपको हाई बीपी की प्रॉब्लम सोज़के साथ ही इसमें एक चीज़ का और ध्यान रखें जो होली होती है उसमें अधिकतर लोग क्या करते हैं कि जो भांग का पकोड़ा होता है या भांग का जूज बनाकर अपने आने वाले महमानों के लिए परोस्ते हैं तो आप इस टाइब की चीज़ें जिन में भांग मिली हों उसे बिल्कुल भी ना खाएं ये बच्चे के लिए बहुत ही हानिकारक होती है तो अगर आप अपने आसपलोस में जा रहे हैं किसी रिष्टेदार के घर जा रहे हैं तो इस बात का ध्यान अच्छे से रखें कि आप क्या खा रहे हैं क्या पी रहे हैं तीसरी टिप्स करवती महिलाओं के लिए ये है कि वो कोशिश करें कि वो अपने घर में ही होली खेलें और ज्यादातर बाहर ना जाएं चाहे आपको फर्स्ट मंथ हो या नाइन मंथ हो क्योंकि आपको ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप ज्यादा मूवमेंट करते हैं ज्यादा आप इधर उधर जाते हैं और घर पे भी अगर आप होली खेलती हैं तो आप कोशिश कि आप बैट कर ही ज्यादा इंजॉय करें ज्यादा दोड़ भाग ना करें और ना ज्यादा उचल कूद करें और एक सजेशन और है कि आप पानी वाली होली से तो बिल्कुल बच कर रहें क्योंकि इसमें फिसलने के चांसेश बहुत ज़ादा रहते हैं तो pregnant ladies ध्यान रखें कि वो फिसल ना जाएं इससे miscarriage होने के बहुत ज़ादा चांसेश होते हैं आप किसी भी मन्थ हैं तो आपको इस टाइप के किसी भी टाइप का रिस्क नहीं लेना है चौछी टिप्स दोस्तों मेरी ये है कि अगर आप होली खेलना जाते हैं तो अपनी बॉड़ी पे इसकीन पे पहले अच्छे से तेल की मालिश कर लें और उसके बाद ही आप होली खेलने क्योंकि क्या होता है कभी-कभी जो रंग होते हैं वो निकलते नहीं आसानी से और कभी कभी इससे इतनी एलर्जी हो जाती है इसकिन पे कि आपको मेडिसीन लेनी पड़ जाती है और जैसा कि आप जानते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान बाहर की मेडिसीन आप नहीं ले सकते हैं तो कोशिश कीजिए आपको इस तरीकी की कोई भी एलर्जी ना हो इसलिए आपको और वो होली खेलना चाती हैं तो अपने खानपान को लेकर रंगों को लेकर मुव्मेंट को लेकर सावधानिया बरत कर आप होली को इंजॉय कीजिए तो जादा बहतर होगा तो फ्रेंट्स ये थी मेरी कुछ तिप्स और साथ ही याद दिला दू मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करिए मेरी वीडियो को शेर कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग माई वीडियो